हेलो एवरीवन, आज बात करते हैं कुछ Cards को करने वाले हैं हम लोग और ये काफ़ी सारे Cards हैं, आप लोगों को मैं प्रैक्टिस करवा रहा हूँ सारे Cards. और मैं आप लोगों को जो ये वीडियो दे रहा हूँ इसे आपको क्या करना है, रिपीटेडली वॉच करना है आप लोगों को, ऑलराइट, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे important questions आप लोगों के मिलेंगे। तो ये कुछ अभी फ़िलहाल हम science से रिलेटेड कुछ कर रहे हैं, तो कुछ वर्ड्स जो रिपीटेड पूछे जाते हैं वो सारे आपको याद होने चाहिए। तो एक चीज़ और है इसमें कि जो आप लोगों का एक तरह से टेस्ट, ये टेस्ट आप मान के चल सकते हैं। और आप लोगों ने करना क्या है कि थोड़ी देर जैसे मैं अभी मैंने यहाँ पे लिखा रखा हुआ है कि पॉली पॉलीसाइथीमिया ये क्या है, तो पॉलीसाइथीमिया के बाद जो भी मैं आप लोगों को आंसर बताता जाऊँगा तो आपको क्या करना है कि थोड़ा जल्दी आप लोगों को सोचना है और ख़ुद को याद करने की कोशिश करनी है। तो चलिए इसे, इस टेस्ट को फटाफट शुरू करते हैं। तो पॉलीसाइथीमिया क्या है, ये आप लोगों का आरबीसी बढ़ने पर होता है, मींस आरबीसी से रिलेटेड है। जो आप लोगों की अंतःस्रावी जो सबसे बड़ी ग्रंथि है वो कौन सी है, तो बिगेस्ट जो आप लोगों की एंडोक्राइन ग्लैंड है वो कौन सी है, तो वो आप लोगों की है थायराइड। नेक्स्ट है आप लोगों का कि टायलिन पचाता है, तो टायलिन एक तरह का ये आपके जूसेस होते हैं, तो टायलिन क्या पचाता है, जो शरीर में किस चीज़ को डाइजेस्ट करता है, तो ये स्टार्च को पचाता है। इससे रिलेटेड कौन सा वर्ड हमने पहले भी किया था, ये है आप लोगों का आइसोनेफ, ठीक है। तो ये आप लोगों के आइसोनेफ, आइसोनेफ जो स्टडी है वो मेघ या क्लाउड की स्टडी को आइसोनेफ कहते हैं। यहाँ पे आप लोगों के पास नेक्स्ट जो कार्ड है वो है शरीर में अम्लीयता क्षारीयता का संतुलन बनाता है। मीन्स शरीर में अगर हम एसिडिक और और बेस का जो बैलेंस करके रखता है वो कौन करता है, तो वो है आप लोगों का फास्फोरस। तो फास्फोरस जो है वो हमारे जो बॉडी है उसमें एसिडिक और बेसिक ये दो चीज़ों को क्या करता है, बैलेंस करके रखता है। एक वर्ड है आप लोगों के लिए, वो है आप लोगों का ऑक्सीनोमीटर। तो ऑक्सीनोमीटर क्या होता है, ऑक्सीनोमीटर है आप लोगों का हाइट नापने का। ये आप लोगों का ये जो होता है ऑक्सीनोमीटर, मैंने यहाँ पे कुछ लिखा है लेकिन आप लोगों को याद रखना है इसको कि ऑक्सीनोमीटर जो होता है वो पौधों की हाइट बढ़ाने नापने के लिए होता है। मीन्स अगर हमें किसी पौधे की ग्रोथ को नापना है, हाइट नापनी है उसकी कितनी बड़ी है, तो वो ऑक्सीनोमीटर किससे होता है। और अभी एक चीज़ और है, एक अभी अभी आया था जो कोरोना में चल रहा था, ऑक्सीमीटर।
हो सकता है कि पूछा जाए कि ऑक्सीमीटर क्या होता है, तो जो बॉडी में ऑक्सीजन का लेवल होता है उसे ऑक्सीमीटर से नापा जाता है। तो ए एलोसोम ऑटोसोम क्या होता है? तो एलोसोम ऑटोसोम क्या होते हैं? ये आपका लिंग गुणसूत्र होता है और इसे समान गुणसूत्र भी होते हैं। तो एलोसोम जो है आप लोगों की, वो आप लोगों को याद रखना है कि सेक्स क्रोमोसोम भी इसको कहा जाता है। और जो ऑटोसोम का मतलब होता है कि आपके उसमें क्या है, एक जैसे गुणसूत्र हैं या क्रोमोसोम है। अब आता है माइकोलॉजी। माइकोलॉजी किस चीज़ का स्टडी है? तो माइकोलॉजी जो है वो कवक की स्टडी है। जो फंजाई होता है उसकी स्टडी को क्या कहा जाता है? माइकोलॉजी। तो आप इसे इस तरह से याद रख लीजिए कि जो फंजाई है वो आ, मेरे कॉलेज में जाता है, तो आप लोगों को इस तरह से ये याद हो जाएगा। जो क्रोमोसोम है वो किस चीज़ का बना होता है? तो क्रोमोसोम आपका डीएनए प्लस प्रोटीन से बना होता है। नेक्स्ट है आप लोगों का क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी। क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी वो किस से संबंधित है? क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी किससे संबंधित है? ये आप लोगों का तंत्रिका तंत्र से रिलेटेड है। नेक्स्ट आप लोगों का आइसोबाथ। तो मैंने कहा था आप लोगों का कि बात से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं पहले भी करवा चुका हूं। तो आइसोबाथ समुद्र तल समुद्र तल से समान गहराई पर, मीन्स अगर हम एक जैसी जो डेप्थ की बात करें तो वो किससे रिलेटेड होती हैं, वो है आपकी आइसोबाथ। ये लाइंस होती हैं, ठीक है, इमेजिनरी लाइंस बनाई गई हैं। अब बात आती है कि आप लोगों का शिरा और धमनी की। तो यहाँ पे आप लोगों को ये याद रखना है कि जो शिरा है उसमें गंदा खून बहता है और जो आप लोगों की धमनी है वो आप लोगों में उसमें क्या होता है, शुद्ध खून या प्योर ब्लड, जो साफ ब्लड होता है वो होता है। तो आप लोगों को याद रखना है गंदा सिर, तो गंदा सिर से याद हो जाएगा आपको, और शुद्ध धमनी। नेक्स्ट है आप लोगों का, ये आप लोगों को याद रखना है कि जो इरेप्सिन, माल्टेज, लैक्टेज, सुक्रेज और लाइपेज है, ठीक है, ये कौन क्या क्या होते हैं। तो इसमें है आप लोगों का ये सभी क्या होते हैं, आंतों में पाए जाने वाले रस होते हैं जो चीज़ों को पचाते हैं। नेक्स्ट है आप लोगों का मैकुलन। तो मैकुलन ने किस चीज़ की खोज की थी? मैकुलन ने खोज की थी विटामिन ए और बी। तो विटामिन ए बी मैकुलन, आपको जब भी अब आप इसे देखेंगे तो आप लोगों को याद रखना है कि मैकुलन, ए बी मैकुलन, तो आप लोगों को याद रखना अबे मैकुलन, अबे मैकुलन से आप लोगों को याद हो जाएगा ए बी मैकुलन। तो अबे मैकुलन, अबे मैकुलन, इस तरह से आप इसे बोलते रहेंगे। आगे है आपका ऑफियोलॉजी। तो ऑफियोलॉजी को आप लोगों को क्या करना है, आप बोलना है सापियोलॉजी, ठीक है। तो सापियोलॉजी से आप लोगों को याद हो जाएगा कि ये आ, सापियो, ठीक है, मैंने ऑफियो का सापियो बना दिया था। तो ये स्नेक्स की स्टडी को क्या कहा जाता है, ऑफियोलॉजी कहा जाता है।
नेक्स्ट है आप लोगों का जो पक्षी होते हैं उनकी स्टडी को क्या कहा जाता है? तो उनकी स्टडी को कहा जाता है ऑर्निथोलॉजी। तो ऑर्नी, ऑर्नी आपको अब क्या करना है, ऑर्नी को एक पक्षी मान के चलना है कि ऑर्नी नाम की एक पक्षी है, ठीक है। तो जब भी आप दिखता होगा आप लोगों को कोई भी पक्षी दिखे तो उसको आप ऑर्नी बोल दीजिए कि ऑर्नी है, ठीक है, आप या ऑर्नी का साउंड आ रहा है अभी बाहर से। तो ऑर्नी, ऑर्निथोलॉजी जो है वो आप लोगों का पक्षियों की स्टडी को बोलते हैं, बर्ड्स की स्टडी को बोला जाता है। अब इसके बीच में एक ये क्वेश्चन आ गया है, ये कार्ड कि सरदार सरोवर से कौन-कौन से राज्यों को लाभ मिलता है, तो ये आप लोगों को याद रखना है गुमराम सरोवर। तो आप जब भी बोलेंगे सरदार सरोवर तो सरदार क्या हो गए, गुमराह हो गए, इस तरह से, ठीक है। तो गुमराम सरोवर, तो गुमराम से आपका गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान और मध्य प्रदेश हो गया। तो गुमराम सरोवर कौन सा सरोवर, सरदार सरोवर, तो आप लोगों को याद रहेगा। अब इसके बाद है आप लोगों का जो खसरा होता है वो किससे होता है? तो खसरा जो होता है वो आप लोगों का मोरबली नाम के वायरस से होता है। और मोरबली से आप लोगों को याद रखना है कि मोगली को खसरा हुआ था, ठीक है। मोगली सभी ने देखा होगा मोगली, तो मोगली को खसरा हुआ तो मोरबली वायरस आप लोगों को याद रहेगा कि खसरा से रिलेटेड। अब इनमें ये है कि ये क्वेश्चंस आप लोगों के इसी तरह से पूछे जाते हैं बार बार, तो आप लोगों को याद हो जाएंगी। तो अब कालाजार एक तरह का रोग है, तो कालाजार जो होता है वो किससे होता है? लीशमेनिया डोनावानी, उसका नाम क्या है? लीशमेनिया डोनावानी। तो आप लोगों को याद रखना है कि जो काला आ, कालावानी या काला डोना, कुछ भी आप लोग कर सकते हैं इसको, ठीक है। मैंने यहाँ पे कालावानी कर दिया था इसको, तो आप लोग आ, कर सकते हैं कालावानी या काला, तो दोनों तरफ आप लोगों को याद हो जाएगा, लीशमेनिया डोनावानी। उसके बाद आप लोगों के लिए नेक्स्ट है बी सिक्स। तो बी सिक्स आप लोगों का बी सिक्स का दूसरा नाम क्या है? विटामिन बी सिक्स का जो दूसरा नाम है वो क्या है आपका? पायरिडॉक्सिन। तो पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सिन आप लोगों का बी सिक्स का दूसरा नाम है। नेक्स्ट है आप लोगों का जठर रस, ठीक है। तो जठर रस जो आ, इसको बाइल जूस भी बोला जाता है, सॉरी इसको गैस्ट्रिक जूस बोला जाता है। अब गैस्ट्रिक जूस में कौन-कौन से जूसेस होते हैं उसके लिए आप लोगों का क्या है, पेप्सिन और रेनिन, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, पेप्सिन रेनिन। तो मैंने इसे याद कर लिया था कि जेठ पेप्सी पी रहे, ठीक है, जेठ पेप्सी पी रहे। आप लोग लिख भी सकते हैं कहीं पर, कॉपी पेन लेके आप बैठे होंगे तो जेठ पेप्सी पी रहे, इस तरह से आप लोगों को याद हो जाएगा। तो जठर रस आप लोगों का पेप्सिन और रेनिन, तो जेठ पेप्सी पी रहे। और इसके बाद आप लोगों का बस ऐसे ही आप लोग याद रख लीजिए, जैसे कि जो मृगदाव है, मृगदाव छठवां पौधा है, छठवां वृक्ष है। वैसे ये बो बुद्ध से रिलेटेड था, लेकिन क्या है आप लोगों को याद रखना कि ये छठवां वृक्ष है। किसका? छठवें जनरेशन का मृगदाव, ठीक है। बस ये कुछ कुछ Cards जो थे वो बीच में घुस गए हैं। अब एंथोलॉजी, एंथो, एंथो जो है वो फूल का मैंने रखा था, जैसे मैंने ऑर्नी बोल पूछा था आप लोगों को, ऑर्नी क्या था आप लोगों का, एक पक्षी था, जबकि एंथो क्या है आप लोगों का, फूल है। ये देखिए एंथो, अब ज़बरदस्ती मैंने इसको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिक्स कर दिया है। एंथोलॉजी, इसका रीज़न क्या है कि जब हम किसी चीज़ को वियर्ड बना देते हैं तो हमें ज़्यादा दिनों तक याद रहता है। तो मैंने उसे एंथोलॉजी हिंदी इंग्लिश में लिख दिया था इस तरह से, तो एंथो मीन्स फूल हो गया, तो एंथो क्या है, एक तरह का फूल है आपका। अब इसके बाद आ जाता है आपको आइसोग्लास, ठीक है। तो ग्लास, तो ग्लॉसी आप लोग बोलेंगे, ग्लॉसी, ग्लॉसी भाषा, कि वो तो बहुत ही ग्लॉसी भाषा बोलता है, बस ऐसे ही आप लोगों को इस तरह से बोलना है। तो आइसोग्लॉस किससे रिलेटेड है आप लोगों का, भाषा से, तो ग्लॉसी भाषा। तो हम क्या करते हैं, भाषा से आप गढ़वाली से भी कर सकते हैं, क्योंकि हम आ, गढ़वाल तो गढ़वाली लैंग्वेज, ठीक है। तो लेकिन आप ग्लॉसी से लैंग्वेज का करेंगे कि ग्लॉसी लैंग्वेज है, मेरी लैंग्वेज क्या है, मेरी लैंग्वेज का नाम ग्लॉसी लैंग्वेज है। इस तरह से आप लोग इसे याद कर सकते हैं। उसके बाद है कि जो फेफड़े हैं, फेफड़े, ठीक है, वो किस चीज़ से प्रभावित होते हैं, तो उसमें आपको माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, मीन्स जब टीबी किसी को होता है ट्यूबरक्लोसिस, तो उसको क्या होगा, आ, फेफड़े, फेफड़े क्या होंगे, उसके जो लंग्स होंगे उन पे उसका असर पड़ता है। तो सिंपल से जाके एक बार क्या कीजिए, आपकी टीबी होगी, टीबी के पास आप लोग क्या कीजिए, उसमें जाके दो फेफड़े बना दीजिए। मीन्स उंगली से अगर आप खाली एक बार जाके करेंगे तो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा आप लोगों को, लेकिन ज़रूर हमेशा के लिए याद हो जाएगा कि ओके मैंने फेफड़े कहाँ बनाए थे ट्यूबरक्लोसिस के लिए, तो टीबी पे बनाए थे, आप लोगों को याद हो जाएगा। तो मलेरिया, देखो मलेरिया ने क्या किया है, पहने प्लाजो, ठीक है, प्लाजो एक टाइप का आजकल तो एक गढ़वाली कुमाऊनी गाना भी चला हुआ है, तो पहने प्लाजो, ठीक है, तो मलेरिया पहने प्लाजो, ठीक है, तो प्लाज्मोडियम, तो प्लाज्मो प्लाज प्लाजो, प्लाजो से मलेरिया, तो जब किसी को मलेरिया होता है तो उस प्लाजो पहनाते हैं। इस तरह से याद कर लीजिए आप लोगों को। अब है आप लोगों का ट्रिप ट्रिप्नोसोमा, ट्रिप्नोसोमा सीसी मच्छी मक्खी, सॉरी ट्रिप्नोसोमा जो है वो सीसी मक्खी के काटने से होता है। और जो ट्रिप्नोसोना कर दीजिए इसको, सोने की बीमारी, ठीक है, सोने की बीमारी, तो आप लोग क्या करेंगे, जैसे ही आपको सीसी मक्खी काटेगी तो सोने की बीमारी हो जाएगी।
अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि सोरोलॉजी याद करना है। तो सोरोलॉजी याद करने के लिए मैंने क्या किया था कि एक म्यूज़िक की तरह आप लोगों को बोलना है, सोरो सोरो छिप छिप, सोरो सोरो छिप छिप, ठीक है। तो आप बस इस तरह से बोलेंगे इसको, सोरो सोरो छिप छिप, सोरो सोरो छिप छिप, तो छिपकली से रिलेटेड आप लोगों को याद हो जाएगा। ये कम टाइम में आप लोगों को याद करनी है, लाइफ टाइम आप लोगों को करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है चीज़ों को, इसलिए आप लोगों को ध्यान रखना है कि किसी भी तरीके से हमें बाई हुक और क्रुक हमें चीज़ें याद करनी है एंड that's it. इससे आप लोगों को ये नहीं होना चाहिए कि ओके हम इन चीज़ों को इस तरह से क्यों याद करें। तो हमें हमारा जो टारगेट है वो ये है कि सारी चीज़ें याद हो जाए। बाल और नाखून में हमारा क्या-क्या चीज़ें होती हैं, तो वो होता है आपका क्रेटिन, ठीक है। तो क्रेटिन आप नाखून तो आप दिन भर देख सकते हैं अपने, तो जब आप नाखून ऐसे स्क्रैच करेंगे, इस तरह से स्क्रैच करेंगे, तो आप क्या करेंगे कि बोलेंगे कि ओ क्रेटिन निकल रहा है मेरे नाखून से। तो ज़्यादातर बॉडी से पार्ट से रिलेटेड है, बॉडी पर ही आप दिन भर कर सकते हैं। तो आइसो हिप्स, ठीक है, तो आइसो हाइप्स और आइसो हिप्स आप क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। आइसो हिप्स जो होता है वो सेम हाइट के लिए यूज़ किया जाता है। उसके बाद है आप लोगों का ठंडा और गर्म, ठीक है। तो देखो ठंडा और गर्म कहाँ रखेंगे हम, थैले में रखेंगे ना, तो थैले में हमने ठंडा और गर्म रखा हुआ है। अब जब भी कोई आएगा तो हम उसे पूछेंगे कि अच्छा ठंडा आप ठंडा पियेंगे या गर्म पियेंगे, कहाँ से निकाल के देंगे, थैले से। तो आपको याद रखना है थैलेमस, ठीक है। या आप थर्मस, आप लोगों को पता है थर्मस में क्या करते हैं हम, गर्म और ठंडा दोनों रखते हैं, तो थैलेमस, ठीक है। तो थैले में थर्मस रखा हुआ है, थैलेमस गर्म और ठंडे के लिए, ठंडा रखेंगे ठंडा रहेगा, गर्म रहेगा गर्म रहेगा। अब थैलेमस होता क्या है, ये ब्रेन का एक हिस्सा है जिसकी वजह से अगर हमें निकाल दिया जाए, हमारे थैलेमस जो हिस्सा है ब्रेन से निकाल दिया जाए तो होगा क्या, हमें ना तो ठंडा लगेगा और ना ही हमें गर्म फील देगा। तो इंटरेस्टिंग है साइंस भी। आ, सबको देता है, ओके, सबको देता है, क्या देता है, ब्लड। कौन देता है, याद रखना हमको ओ माइनस देता है, ठीक है, ओ नेगेटिव, ओ नेगेटिव इसे बोला जाता है साइंस में। आ, उसके बाद है आप लोगों का कि जो कीट होते हैं, ठीक है, कीट आप लोगों को याद रखना है, कीट जो होते हैं उनमें कितने हृदय कक्ष होते हैं, या हम कहें कि जो हार्ट के चैम्बर होते हैं वो कितने होते हैं। हमारे जैसे चार चैम्बर होते हैं, फोर चैम्बर होते हैं, इनके कितने होते हैं, इनके थर्टीन चैम्बर होते हैं। नेक्स्ट है आप लोगों का जो डिप्लोकोकस न्यूमोनी मीन्स न्यूमोनिया, अगर किसी को न्यूमोनिया हो गया तो उसके फेफड़ों में असर होगा। अब एक और चीज़ थी, टीबी हो गया तो भी फेफड़ों में ही असर होता है। अगर आप लोगों को कोरोना हो गया तो कोरोना में भी जो आ, होगा वो भी आप लोगों का फेफड़े में ही असर होता है। अब एक चीज़ और है आप लोगों का हाइपोथैलेमस।
थैलेमस तो आप लोगों को याद है, तो क्या है कि हाइपो, जब हम हाइपर हो जाते हैं तो क्या होता है, जब बोलते हैं ना हाइपर मत हो तो गुस्सा हो जाता है, गुस्सा, प्यार, मोहब्बत, आपको किसी पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है तो भी आपका हाइपोथैलेमस ही आ, काम कर रहा होता है। अगर आप एक्टिव होता है, किसी भी बहुत ज़्यादा प्यार हो रहा हो, आ रहा हो, तो तो भी आप लोगों को क्या है यूज होता है क्या, हाइपोथैलेमस, ठीक है। हाइपर मीन ज़्यादा हो गया जो भी है। अब इसके बाद है आप लोगों का आइसोहाइट्स, ठीक है। तो आइसोहाइट्स जो है वो समान वर्षा के लाइंस होती हैं, आइसोहाइट्स, ठीक है। तो आइसोहाइट्स आप लोगों को पता होनी चाहिए कि ये क्या है, समान वर्षा से रिलेटेड है। इसमें आप लोगों को दूसरा है आप लोगों का वेरिसेला वायरस। वेरिसेला वायरस किसके के कारण क्या कौन सा होता है, तो उसे छोटी माता कहा जाता है इंग्लिश में। आ, ओके, हिंदी में याद रख लीजिए छोटी माता। तो वेरिसोला जो है वो क्या, क्या है, आ, छोटी माता के लिए, छोटी माता होती है उसे। अब ये आप लोगों को थोड़ा सा याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि डब्ल्यू बी सी का जो डायमीटर होता है वो कितना होता है। तो डब्ल्यू बी सी का डायमीटर होता है आप लोगों का zero point zero zero seven M M, और जो डब्ल्यू बी सी होती है उसे लिम्फोसाइट भी कहा जाता है। और अगर इसका रेशो देखा जाए तो ये सिक्स हंड्रेड रेशो वन में होता है, किसका, आर बी सी और डब्ल्यू बी सी का। अगर सिक्स हंड्रेड आर बी सी होंगे तो वन क्या होगा आप लोगों का, डब्ल्यू बी सी होगा। और इसीलिए हमारा जो ब्लड है वो रेड दिखाई देता है। अगर उल्टा हो जाता तो हमारा ब्लड वाइट दिखाई देता। तंत्रिका आवेग संचरण जो हमारे न्यूरॉन्स होते हैं वो किसकी वजह से होते हैं, उसके सोडियम और सोडियम क्लोराइड। अगर सोडियम और सोडियम क्लोराइड हमारी बॉडी में नहीं रहता है तो हमें प्रॉब्लम किससे रिलेटेड हो जाती है, तंत्रिका आवेग संरच-, संचरण से। मीन्स हमारी जो बॉडी में जो सूचनाएं हैं एक जगह से दूसरी जगह तक इंफॉर्मेशन जाती है वो नहीं जाएगी। उसके बाद आता है आप लोगों का आइसोनिफ। तो मैंने आप लोगों को बताया था दो चीज़ें, निफ और नेफ, याद आ गया होगा आप लोगों को वैसे तो। तो नेफ जो था वो वर्ल्ड, आप लोगों का क्लाउड, बाहर क्लाउड दिख रहे हो, और निफ जो है वो आप लोगों की वर्षा से, बर्फ से रिलेटेड था। प्रैक्टिकल, आइसोप्रैक्ट सॉरी। तो इसमें आप लोगों का जो शॉर्टकट था वो था कि जनसंख्या चार्ट से रिलेटेड था, तो जनसंख्या पर प्रैक्टिकल करो, ठीक है, कि मीन्स अब जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो गई है तो हमें क्या करना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान देना चाहिए, प्रैक्टिकल, ठीक है। नेफ्रॉन, जो नेफ्रॉन होते हैं वो कहाँ पे होते हैं, तो आप लोगों का क्या है, ये कहाँ पे होते हैं, गुर्दे में होते हैं, ठीक है। मीन्स हमारी जो किडनीज होती हैं, किडनीज बीन्स की शेप की होती हैं और नेफ्रॉन वहाँ पर होते हैं तार की तरह, और इनसे छन के जो हमारा यूरिन होता है उससे कुछ रिलेटेड होती हैं चीज़ें। तो नेफ्रॉन आप लोगों की कहाँ पे आप लोगों को याद रहना है, गुर्दे में होती है।
आ, तो नेक्स्ट बस ऐसे याद रखिए कि जैसे आप पानी पीते हैं तो आ, जिस भी टाइम आप पानी पियेंगे तो आप कहेंगे कि ओके अब ये नेफ्रॉन में छनेगा गुर्दे में, ठीक है, किडनी में। तो लार, लार में क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो ये होती है आपकी टायलिन और माल्टेज। टायलिन और टायलिन और माल्टेज कहाँ पे आप लोगों के होते हैं, ये आप लोगों का होता है लार में। एल्गोनिक लाइन, एल्गोनिक लाइन ये किससे रिलेटेड होता है, एगोनिक, सॉरी एगोनिक ये होता है आप लोगों का शून्य चुंबकीय, जहाँ पे कि जहाँ पे क्या है शून्य चुंबकीय है, आ, उस लाइन को क्या कहेंगे, उस जोड़ने वाले उन सभी बिंदुओं को, पॉइंट्स को एगोनिक लाइन कहा जाता है। अब है आप लोगों का चेचक, वेरियोला चेचक। तो आपको वेरी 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 चेचक, वेरी चेचक, वेरी चेचक इस तरह से याद किया था। तो वेरियोला वायरस आपका किसके लिए, चेचक के लिए यूज होता है। चीनी मिट्टी के बर्तन जो बनाए जाते हैं उसको, उस विज्ञान को क्या कहा जाता है, तो उसे सिरेमिक्स कहा जाता है। नेक्स्ट है आप लोगों का विटामिन और हार्मोन, ये दोनों कौन सा है, ये आप लोगों को याद रखना है। डी, जो डी, डी हमें सन से भी मिलता है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। डी किसके लिए हमारी जो है हड्डियां मजबूत करता है, तो जो डी आप लोगों का है वो आपका विटामिन भी है और हार्मोन भी है, ये आप लोगों को याद रखना है। विटामिन बी थ्री अगर कम हो गया हमारी बॉडी में तो उसे क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है पेल-, पेलाग्रा। तो पेलाग्रा रोग जो होता है, डिजीज होती है, वो विटामिन बी थ्री की कमी से होती है। अगर साल्मोनेला टाइफी, साल्मोनेला टाइफी की बात करें कि ये किस चीज़ को अटैक करता है, तो ये है आप लोगों का आंतों को। थायमिन किसे कहा जाता है, थायमिन, तो इसे आपको थाइज से याद करना है कि थाइज की तरफ आप देखेंगे अपनी, और थाइज जो होता है उसमें बी वन ऐसे ही लिख दीजिए तो बी वन हो जाएगा, तो बी वन को थायमिन भी कहा जाता है। डेंड्रोलॉजी, डेंड्रोलॉजी क्या होता है, डेंड्रोन से आप लोगों को पता होगा कि डेंड्रोन आपके न्यूरॉन्स के उसमें भी आते हैं, तो नीचे बने होते हैं डेंड्रोन्स। तो डेंड्रोलॉजी, डेंड्रोलॉजी वृक्ष या झाड़ी से रिलेटेड होते हैं आप लोगों का। नेक्स्ट है आपका एस्कॉर्बिक अम्ल। एस्कॉर्बिक अम्ल किसको कहा जाता है, तो एस्कॉर्बिक सी, सी को क्या कहेंगे, ascorbic, ascorbic C, ascorbic C means देखना, लेकिन यहाँ पे विटामिन का नाम है। तो प्रोटीन को कौन सा पचाता है, तो प्रोटीन को पेप्सिन पचाता है। Pepsin protein, pepsin protein, pepsin protein, इस तरह से आप लोगों को करना है। तो ये क्या है आप लोगों का बीएमडी जो परीक्षण होता है, बीएमडी परीक्षण किसके लिए होता है, ये ऑस्टियोपोरोसिस के लिए होता है और अस्थि भंगुरता इसे कहते हैं, मीन्स जिसमें जो हमारी हड्डियां हैं वो क्या हो जाएंगी, टूटने लग जाएंगी। तो ये है आप लोगों का कि ए, तो जो विटामिन ए है वो किसको पसंद है, चूहे को, रैट को, ठीक है। तो रैट में भी ए आता है बीच में, तो आप लोगों को दिमाग में बिठा लेना कि ओके रैट ए से रिलेटेड चूहा, चूहे से, ठीक है, तो याद भी रख सकते हो आप, तो ये रेटिनॉल हो जाएगा, ठीक है, रेटिनॉल, तो रैट से आप लोगों को याद हो जाएगा ये। इसके बाद है कि आप लोगों का इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा मिक्सो, ठीक है, तो मिक्सो इन्फ्लुएंजा इस तरह से याद कर लेना इसे बार बार, तो मिक्सो वायरस से होता है आप लोगों का इन्फ्लुएंजा वायरस। अब क्या है आपको लोगों का ब्लड, बाइल और यूरिन का जो एसिडिक होता है पीएच वैल्यू, पीएच वैल्यू ब्लड की कितनी होती है, बाइल की कितनी होती है, यूरिन की कितनी होती है, जरूर याद करके जाना है आप लोगों को। 7.4, 7.7 एंड 6, ठीक है, तो ये आप लोगों को ब्लड, बाइल, यूरिन इसी लाइन से याद करना है। आइसोस्टेसी, आइसोस्टेसी भू सतह संतुलन रेखा कि अगर हम बोलें संतुलन रेखा जो है वो क्या है, तो बहुत ज़्यादा इनडेप्थ याद नहीं रखना है इसे, बस आप जस्ट नाम याद कर लीजिए। आइसोस्टेसी ये आप लोगों का भू संतुलन रेखा। कीटों का जो अध्ययन होता है, ठीक है, वो किससे होता है, इंसेक्ट, तो एंटीमोलॉजी, तो अंट क्या होती है, ए एन टी, अगर अंट याद करेंगे आप तो अंट क्या होती है, चींटी, तो एंटीमोलॉजी ये कीटों का अध्ययन होता है। बस आपको हिंट याद रखनी है वर्ड्स की। एंट अमीबा जिंजिवेलिस, एंट अमीबा जिंजिवेलिस से क्या होता है, पायरिया, जो ये दांत हमारे खराब हो जाते हैं, तो उसमें क्या होता है कि एंट अमीबा जिंजिवेलिस उसके अंदर होता है, दांत के अंदर, तो उसकी वजह से दांत खराब हो जाते हैं। ओलेरी सब्जी, ठीक है, तो जैसे होता है ना कि लेडीज जाती हैं तो उनको बोलती हैं कि ओलेरी सब्जी मीन्स सब्जी ले रही है, तो आप लोगों को याद हो जाना चाहिए कि ये आपका ओलेरी कल्चर जो किससे रिलेटेड होता है, वो सब्जी से रिलेटेड होता है। तो ऐसे ही जाके बोलिए किसी को ओ लेरी सब्जी, तो ओलेरी कल्चर सब्जी से रिलेटेड होता है। बी टू, बी टू का क्या है, तो ये है आप लोगों का राइबोफ्लेविन, तो राइबोफ्लेविन, राइबोफ्लेविन, तो जब भी आप राइबोफ्लेविन बोलेंगे तो दो पार्ट में तोड़ दो इसको, राइबो और फ्लेविन, ठीक है, तो आप लोगों को बी टू याद हो जाएगा। आगे चलते हैं, ये आप लोगों का हीमोग्लोबिन, तो हीमोग्लोबिन आ, किसकी, आ, अगर हमें हीमोग्लोबिन ज़्यादा चाहिए तो हमें आयरन ज़्यादा चाहिए, मीन्स लौह तत्व तो हमारी जो ब्लड है उसमें ज़्यादा होना चाहिए, बहुत कॉमन चीज़ है, सभी को याद होगा। कनिष्क का अश्व पार्श्व में चल रहा है, ओके ये कुछ और आ गया है, तो आ, ये इसे बाद में हम डिस्कस कर लेंगे, ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है आप लोगों का।
समचुंबकीय नतिरेखा इसको किससे रिलेटेड है? यह आपको आइसोगेनिक लाइन। तो आइसोगेनिक लाइन जब भी गेनिक आएगा तो वो कहीं ना कहीं आपके चुंबक से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो ये आप लोगों को ये याद रखना है। इस एक चीज़ में रक्त तो नहीं होता, मीन्स ब्लड नहीं होता, लेकिन ये सांस लेते हैं, तो वो कौन सी चीज़ होती है? वो है आप लोगों का हाइड्रा। अगर ये कभी-कभी उल्टे भी हो जाते हैं तो आप लोगों को इससे वो नहीं है, आप लोगों को नाम सुनने हैं और प्रैक्टिस करनी है। Vitamin B twelve, vitamin B twelve क्या है आप लोगों का? साइनोकोबालामिन। साइनोकोबालामिन बहुत लंबा नाम है, साइनोकोबालामिन, तो आप लोगों को इसी तरह से याद रखना है, साइनोकोबालामिन। मैग्नीशियम, मैग्नीशियम किससे रिलेटेड है? ये पेशीय तंत्र और तंत्रिका तंत्र को एक्टिव रखता है, ठीक है। आ, हमारी जो भी अगर मैग्नीशियम की कमी बॉडी में हो रही है तो कौन सी चीज़ें आप लोगों की पेशीय तंत्र और जो मांसपेशियां हमारी, ठीक है, टेंडन्स हैं, तो वो क्या होंगी, काम ठीक से नहीं करेंगी। अब दो और याद रखनी आपको, पल्मोनरी शिरा और पल्मोनरी धमनी। अब एक चीज़ ध्यान रखिए, जो हमने सिर पढ़ा था तो गंदा सिर पढ़ा था और प्योर धमनी पढ़ा था, ठीक है। तो इसमें हम लोग हमें क्या याद रखना है कि ये ठीक उल्टा होता है कि जो शिरा वैसे क्या करती है, आ, गंदा खून लेके जाती है, लेकिन जो पल्मोनरी शिरा होती है वो प्योर ब्लड लेके जाती है, साफ ब्लड लेके जाती है, ठीक है। और दूसरा क्या है आप लोगों का, पल्मोनरी धमनी, ये आप लोगों का क्या लेके जाती है, अशुद्ध लेके जाती है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट आप लोगों का है कोरोनी बैक्टीरियम डिप्थीरी, तो आपको ये तो याद हो ही जाएगा कि ये श्वास, ओके, ये श्वास नली से रिलेटेड है, ठीक है। कोरोनी बैक्टीरियम डिप्थीरी ये किससे रिलेटेड है आप लोगों का, ये श्वास नली को अफेक्ट करती है, ये बीमारी का नाम है। निम्न ताप यंत्र विज्ञान शाखा, ये क्या होता है, ये क्रायोजेनिक्स होता है। क्रायोजेनिक्स किससे रिलेटेड होता है, क्रायोजेनिक्स होता है आप लोगों का निम्न ताप यंत्र विज्ञान शाखा से रिलेटेड है। नेक्स्ट है आप लोगों का पवन गति समान वाले से, ये ऑलरेडी मैं आप लोगों को करवा चुका हूँ, आइसोटेक से रिलेटेड है। प्लम लाइन क्या होती है, तो प्लम लाइन ये वर्ड आएगा आप लोगों के पास में, तो प्लम लाइन क्या है आप लोगों की, जो वो लाइन जो पृथ्वी की सतह से लेके केंद्र तक की डायरेक्टली क्या करेगी, आपकी जोड़ती है। तो आप लोगों को इसी तरह से ये क्या क्या दिख रहा है आप लोगों को, तो ये आप लोगों की है प्लम लाइन। जो मच्छी मछलियाँ होती हैं, मत्स्य होते हैं, वो क्या होते हैं, उनके जो हृदय, जो हार्ट होता है वो शिरायुक्त होते हैं।
लार, लार का जो काम है वो क्या है? तो लार क्या करती है आप लोगों की, ये टायलिन या स्टार्च को पचाती है। नेक्स्ट है आप लोगों के लिए क्वेश्चन कि जो मकड़ी है वो कीट की श्रेणी में नहीं आती है, ये बात आप लोगों को याद रखनी है। ये क्या है आप लोगों का, कीट नहीं है। आइसोहेलाइन, तो मैंने आप लोगों को ये भी याद करवाया था शॉर्टकट से उस दिन कि आइसोहेलाइन को आपको बोलना है आइसोसेलाइन। तो आइसोसेलाइन, सेलाइन मीन्स लवण से रिलेटेड होता है, तो सेलाइन लवणीयता की आ, बात आप याद रख सकते हैं। दांत और हड्डियों में, हाँ, दांत और हड्डियों में क्या पाया जाता है, वो है आप लोगों का फास्फोरस, या फास्फोरस किस में पाया जाता है, दांत और हड्डियों के लिए जरूरी होता है। उसके बाद है आप लोगों का ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वन जो लाइट ईयर होता है या प्रकाश वर्ष होता है वो कितना होता है? तो लाइट ईयर होता है आपका nine point four six one into ten to the power fifteen metre. तो nine point four six one कम से कम इतना याद रख लीजिए, ten to the power fifteen अगर ना भी याद रहे तो नाइन फोर सिक्स वन इस तरह से आप लोग याद कर लीजिए। विब्रियो, विब्रियो कॉलेरी, तो विब्रियो कॉलेरी किसको अटैक करता है या कहाँ पे इसका इम्पैक्ट पड़ता है? इसका आंतों में इम्पैक्ट पड़ता है। तो पीसी, पीसी, पिसीकल्चर किसको कहा जाता है? तो ये मछलियों को पालने के लिए कहा जाता है। तो मछलियों को हम पीस कर खा सकते हैं, आप लोगों को इस तरह से याद रखना है। एक है आप लोगों का गैम्बूसिया। गैम्बूसिया क्या होता है? गैम्बूसिया एक तरह का क्या है, आ, मच्छर के लिए यूज़ होता है। तो गैम्बूसिया आप लोगों का मच्छर से रिलेटेड एक फिश होती है, ठीक है। तो आप लोगों को बस इसी तरह से याद रखना है इसको। वायु से फैलता है, तो कौन सा रोग है जो वायु से फैलता है? ये आप लोगों का प्लेग है, ठीक है। तो प्लेग क्या है? ये आप लोगों का वायु से या विंड से फैलता है। उसके बाद है आप लोगों का उल्टा उड़ता है, तो कोई पक्षी है आप लोगों का, उसका नाम है गुंजन। तो ठीक है, तो गुंजन क्या करता है? उल्टा उड़ता है। केसिन, केसिन जो है वो किस रंग का होता है? केसिन आप लोगों को याद रखना है वाइट रंग का, ठीक है, वाइट कलर का केसिन, ठीक है। तो casein white, casein white. Enzyme, enzyme क्या है? तो एंजाइम एक तरह का क्या है? प्रोटीन होता है। एंजाइम क्या है? एक तरह का प्रोटीन होता है। यूरोक्रोम, यूरोक्रोम क्या है और यूरोक्रोम की वजह से होता क्या है? तो यूरोक्रोम की वजह से आप लोगों का जो यूरिन का जो कलर होता है तो यूरोक्रोम यूरिन, इस तरह से याद रख सकते हैं आप लोग इसको। आ, तना, ये क्या है आप लोगों का? प्याज। क्वेश्चन एक्चुअली प्याज था, तो प्याज क्या है? एक तरह का तना है। आप लोगों को याद रखना है कि जो प्याज है वो एक तरह का क्या है? तना है। यूकेलिप्टस, यूकेलिप्टस क्या है? यूकेलिप्टस सबसे लंबा पौधा है। यूकेलिप्टस क्या है? सबसे लंबा पौधा। आरबीआई के गवर्नर का कार्यकाल, ओके, ये भी आ, वैसे थ्री इयर्स होता है, आप लोग याद रख सकते हैं। आ, तो विटामिन सी, विटामिन सी की खोज किसने की थी? तो विटामिन सी की खोज की थी आपकी हल, होलकट ने। तो होलकट की जगह आपको हलकट इसे याद रखना है। हलकट बोलते हैं किसी को, जैसे बदमाश टाइप, तो हम कहेंगे हलकट सी, ठीक है, हलकट सी। इस तरह से आप लोगों को बस हिंट याद रखनी है और फिर इसको याद रखना है। तो टूजो विल्सन, टूजो विल्सन क्या किया करता था? प्लेट तोड़ा करता था। तो आपको प्लेट विवर्तन की शब्द या आ, दिया था जो, वो किसने दिया था? टूजो विल्सन ने। प्लेट विवर्तनिकी का जो है आ, सिद्धांत है वो पृथ्वी की संरचना से रिलेटेड है। रैप्डोवायरस, रैप्डोवायरस किससे है? तो रैप्डोवायरस रेबीज से, रैप्डोवायरस रेबीज। आइसोक्लाइन, तो आप लोगों को याद होना चाहिए कि मैंने बताया भी था आप लोगों को कि आइसोक्लाइन, तो क्लाइन मीन्स होता है झुकना, तो ढाल, तो उससे रिलेटेड हो गया आपका चुंबकीय ढाल, तो आइसोक्लाइन। उसके बाद है आप लोगों का पेंटोथेनिक अम्ल। पेंटोथेनिक अम्ल किसको, किससे रिलेटेड है या क्या नाम है? तो ये विटामिन बी थ्री का नाम है, पेंटोथेनिक अम्ल या एसिड। आइसोनोमल, आइसोनोमल समतापीय विसंगति, ठीक है, समतापीय विसंगति से रिलेटेड है आप लोगों का आइसोनोमल। और ये है आपको टोकोफेरॉल, ठीक है, टोकोफेरॉल हमने इस तरह से याद किया था कि जब वो, जब आप किसी को वो टोकेंगे तो उसका ईगो हर्ट हो जाता है, ठीक है, तो ईगो हर्ट हो जाता है तो टोकोफेरॉल, तो टोकोफेरॉल किसी को टोकोगे तो ईगो, ईगो से ई, ठीक है, तो विटामिन ई को आप क्या कहेंगे? टोकोफेरॉल कहेंगे, ठीक है। उसके बाद हो गया आप लोगों को हीमोफिलिस पर्टुसिस। हीमोफिलिस पर्टुसिस ये काली खांसी आ, होती है इससे। हाल व डाना, तो हाल व डाना तो हम इस तरह से याद करेंगे, डाना तुमने भूसन्नति का क्या हाल कर दिया, तो भूसन्नति सिद्धांत आप लोगों को याद रहना चाहिए कि हाल और डाना का है। पीला कलर, तो ये आप लोगों का क्या है, जेंथोल पिगमेंट की कारण क्या होता है, आ, पीला येलो कलर होता है। दांतों के अध्ययन को क्या कहते हैं या आ, जो हमारे टीथ होते हैं उनकी स्टडी को क्या कहा जाता है, तो वह है आपका ओडोंटोलॉजी, ओडोंटोलॉजी।
Next is gibberellin. Gibberellin हमें कहाँ पे, कहाँ मिलता है? तो जिब्रेलिन आप लोगों का फंजाई में मिलता है या हम बोले कवक में मिलता है। अब है आप लोगों का कि वसा में धुलने वाल वसा में घुलने वाले और पानी में घुलने वाले जो हमारे विटामिन्स होते हैं, तो कौन-कौन से विटामिन्स हैं वो आप लोगों का है कीड़ा और बीसी। तो के ई डी ए कीड़ा आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। और बीसी क्या है आप लोगों के पानी में बीसी, ठीक है। और जो वसा में घुलने वाले, फैट में घुलने वाले, वो आप लोगों को कीड़ा मीन्स के ए के ई डी ए, ये क्या है आप लोगों के विटामिन हैं। जो रक्त समूह या ब्लड ग्रुप्स किसने ढूंढे थे? तो ये थे, ये है आप लोगों के लैंडस्टीनर ने। लैंडस्टीनर से सबसे पहले ब्लड ग्रुप्स को ढूंढा था। यूडियोमीटर, यूडियोमीटर जो है वो गैस का आयतन या गैस का वॉल्यूम नापने के लिए यंत्र होता है। उसके बाद आता है जो नाइट्रोजन व सल्फर के ऑक्साइड, ये आप लोगों को अम्ल वर्षा एसिड रेन में देखने को मिलते हैं या मिलते हैं, या आप लोगों को और भी आप लोगों को पता है इस चीज़ के बारे में। जो पाउडर हम अपने ऊपर डालते हैं कूल करने के लिए, उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं? तो इसमें बोरिक अम्ल, बोरिक अम्ल क्या है, एक बोरी भर के आप लोग क्या करेंगे, कोल्ड जो पाउडर है वो अपने ऊपर डाल देंगे, तो याद हो जाएगा आपको बोरिक अम्ल। एट्रोपिन, एट्रोपिन आंख में घुसेड़ते हैं, मीन्स आंख में डालते हैं, मीन्स आंख से रिलेटेड होता है और हार्ट से भी रिलेटेड, हार्ट हार्ट की जो डिजीज़ होती है उसमें भी एट्रोपिन सजेस्ट किया जाता है। नाइट्रस ऑक्साइड ये वायु प्रदूषक नहीं है, मीन्स ये एयर पॉल्यूटेंट नहीं है, ये आप लोगों को याद रखना है किसी तरह से ये नाइट्रस ऑक्साइड ये एयर पॉल्यूटेंट नहीं है आपका। ट्री टोपोलॉजी एक वर्ड यूज़ होता है, ये आपका वैसे इंटरनेट से रिलेटेड यूज इंटरनेट सिस्टम में प्रयुक्त तकनीक है या टेक्निक है, ट्री टैपोलो ट्री टोपोलॉजी। उसके बाद है आप लोगों का प्रोथ्रोम्बिन संश्लेषण कौन करता है, तो ये विटामिन के करता है। तो विटामिन के जो है वो किसका संश्लेषण करता है आप लोगों का, प्रोथ्रोम्बिन का। तो प्रोथ्रोम्बिन आपका विटामिन के से रिलेटेड होता है। मॉर्फोलॉजी, मॉर्फोलॉजी आप लोगों का जो स्ट्रक्चर है, किसी के भी स्ट्रक्चर का अगर हम स्टडी कर रहे हैं तो उसे हम मॉर्फोलॉजी कहते हैं।
क्रेटिन क्या है? तो क्रेटिन एक तरह का प्रोटीन है। क्रेटिन क्या है? एक तरह का प्रोटीन। नेक्स्ट है आप लोगों का जो कैल्शियम है, कैल्शियम के क्या-क्या काम होते हैं? तो कैल्शियम के वर्क हैं आप लोगों के, ये दांत और हड्डियों से रिलेटेड है, और जो जमना होता है, ब्लड का जमना होता है, और जो पेशीय संकुचन होता है उससे उसमें हेल्प करता है। दूसरा है आपका इस्थियोलॉजी। इस्थियोलॉजी किससे रिलेटेड है? ये आपका मछलियों से रिलेटेड है। आरएनए की खोज किसने की थी? तो आरएनए की खोज की थी जेम्स वॉटसन व आर्थर अर्ग ने। तो जेम्स वॉटसन या आर्थर अर्ग ने किसकी खोज की थी आप लोगों की? आरएनए की। जो फिनॉल है आप, आप लोगों का, उसमें कार्बनिक अम्ल होता है, तो कार्बनिक अम्ल फिनॉल। सोडियम सिलिकेट, क्वार्ट्ज। दूध को दही में जो चेंज करता है उसको हम क्या कहते हैं? वो रेनिन की वजह से होता है। यूरोक्रोम की, यूरोक्रोम हमने अभी पढ़ा था तो यूरिन से रिलेटेड होता है। यूरोक्रोम की वजह से जो यूरिन होता है वो पीला हो जाता है। जो यकृत या लीवर है तो यूरिया जो संश्लेषण होता है, सिंथेसिस होता है यूरिया का, वो कहाँ पर होता है? तो वो होता है आपका यकृत या लीवर में। जो कोयले वाले होते हैं उसमें आ, उनको कौन सा रोग हो जाता है? तो वो है आप लोगों का ब्लैक लंग। तो ब्लैक लंग रोग जो होता है वो कोयले के खानों में काम करने वाले लोगों को हो जाता है। जो हमारी हमारा जो हेड होता है उसमें कितने टाइप की जो बोन्स होती हैं वो आपकी होती है एट। नेक्स्ट है आप लोगों का पटैटो। पटैटो क्या है आप लोगों का? तो पटैटो एक तरह का आप लोगों का स्टेम है, या आप लोगों का तना है। इंसुलिन, इंसुलिन किससे रिलेटेड है आप लोगों का? जिंक। तो या आप लोग याद रख सकते हैं कि इंसुलिन में क्या पाया जाता है, तो इंसुलिन में आप लोगों का जिंक पाया जाता है। एस्पिरिन, एस्पिरिन का जो साइंटिफिक नाम है वो क्या है? तो एस्पिरिन का साइंटिफिक नाम होता है एसिटिल सैलिसिलिक एसिड। जो कीट होते हैं वो आ, किससे सांस लेते हैं? तो होता है आपका वातक से। तो एक बॉडी में वातक होता होगा तो उससे क्या करते हैं वो सांस लेते हैं। आलू में जो ब्लैक हार्ट रोग हो जाता है, ये सभी ukpsc के पूछ पिछले उसमें पूछे गए क्वेश्चंस हैं, इसलिए ही कलेक्शन बनाया गया है। तो आलू में जो ब्लैक हार्ट रोग होता है वो क्यों होता है? तो वो होता है आपका ऑक्सीजन की कमी से।
नेक्स्ट है आप लोगों का कीड़ा, के ई डी ए। तो ये आप लोगों को अब पता चल गया होगा कीड़ा क्यों लिखा है मैंने, क्योंकि ये वसा में घुलने वाले विटामिन्स हैं। थायराइड, थायरोक्सिन हार्मोन का जो संश्लेषण करता है वो कौन करता है? तो वो है आप लोगों का आयोडीन। तो आप लोगों को पता ही होगा कि आयोडीन हम लोग क्यों खाते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है, आ, ये एक शॉर्टकट है, आप लोग याद कर सकते हैं इसको। तो लार में कौन कौन सी होती है? लार टपकाई माल्टे पे, माल्टा एक फ्रूट होता है संतरे की तरह, तो आप लोगों ने देखा ही होगा। तो लार टपकाई माल्टे पे, एक तो ये याद रखिए, जेठ पेप्सी पीरे, और अग्नाशय में क्या होला, ट्रिएला, ट्रिएला, ठीक है, ट्रिएला। तो इसके बाद है आप लोगों को आंतरीय रस जो आंतों में होते हैं, सुलेल सुलाले माई इसे, मैंने इसे ऐसे काट दिया उसको, बस आपको याद रखना है। सुक्रोज, लाइपेज इस तरह से, ठीक है, लैक्टोज, माल्टेज और इरेप्सिन, तो इस तरह से आप लोगों को इसे याद रखना है। तो आंतरीय रस में क्या होता है, सुलाले माई इसे, और अग्नाशय में क्या है आप लोगों का ट्रिएला, जेट पेप्सी पीरे पीछे हम देख चुके हैं। और लार में कौन सी होती है, लार टपकाही माल्टे पे, तो माल्टेज और पेप्सिन दोनों किसमें होते हैं आप लोगों के, आ, पेप्सिन इसमें भी होता है आप लोगों को जठर रस में, तो जेठ पेप्सी पीरे। नेक्स्ट है आप लोगों का जो विटामिन ओके बायोटीन, तो बायोटीन में आप लोगों को याद रखना है कि बी सेवन को क्या किया जाता है, बी सेवन को बायोटीन भी कहा जाता है। तो ये काफ़ी देर में याद हो रहा था मुझे, तो इसलिए मैंने बायोलॉजी लिख के, बायोलॉजी को अगर आप काउंट करोगे one two three four five six seven, तो सेवन, तो बी सेवन, बी यहाँ से ले लिया और सेवन बाकी ले लिया, तो ये बी सेवन आप लोगों का बायोटीन हो गया, ठीक है। तो बायो हम बोलते हैं ना कि बायो मेरा सब्जेक्ट है, तो आप लोग बायोटीन इस तरह से याद कर सकते हैं, मैंने इसी तरह से याद किया था। विटामिन, विटामिन किसने किया था, फंक ने। तो आप क्या करेंगे, थोड़ा सा हम बोलते हैं ना कि फंकी मार ले, मतलब कि थोड़ा सा जो चूरन वगैरह होता है उसका फंक ले लेते हैं। तो फंक जो वो थे आपके कौन हो गए, विटामिन उन्होंने ढूंढा था, नाम दिया था कैल्सीफेरोल। तो इसको आपको हमेशा इस तरह से बोलना है, डिकैल्सीफेरोल, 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 ठीक है। तो जितनी बार भी आप बोलेंगे तो डी, इसका डी का नाम है कैल्सीफेरोल, तो आप लोगों को याद हो जाएगा। सिल्वीकल्चर, सिल्वीकल्चर काष्ठी पेड़ से रिलेटेड है सिल्वीकल्चर। बिग बैंग थ्योरी जो दी थी वो किसने दी थी, और वो दी थी आप लोगों की जॉर्ज लेमेंटर, बिग बैंग, ठीक है। तो big brother, big brother Lemaitre, big brother Lemaitre, इस तरह से याद कर लीजिए। जो डीएनए है, डीएनए की खोज किसने की थी, डीएनए की खोज की थी जेम्स वाटसन व क्रिक, ठीक है। तो डीएनए की किक, ठीक है, डीएनए को किक किसने मारी थी, वाटसन ने।
शायद याद हो गया होगा। साथ में ही डेंगू जो है, ठीक है, देखो अगर किसी को डेंगू हो जाए तो उसको अरबों रुपए लग जाते हैं उसके, इस तरह से अरबों रुपए कब लगते हैं, जब किसी को डेंगू हो जाए, तो डेंगू अरबों वायरस की वजह से होता है। तो होपफुली काफ़ी सारे याद हो गए होंगे। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना कितने याद आप लोगों को ईजिली हो गए हैं, वीडियो सुनते सुनते कितने याद हुए आप लोगों को। तो number of, uh, you know words you can write down there, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। तो एपीकल्चर, ठीक है, तो एपी पीओ, तो एक, uh, हमारे साथ में पढ़ती थी, उसका नाम था मधु। तो हम मैंने क्या कर दिया कि एपी, एपी एक तरह का ड्रिंक आता है, आ, वो हम रिलेट कर दिया उसे, तो एपी पिए मधु, ठीक है। तो मधु को क्या दिया हमने, एपी दिया, तो एपी उसने पिया, तो एपीकल्चर हो गया आप लोगों का। तो जस्ता या जिंक अभी बताया था मैंने इंसुलिन में, या कुछ चीज़ें रिपीटेड हो जाती हैं, आप लोग उन्हें याद कर सकते हैं। पोमो, पोमो क्या है, एक तरह का फल है। पोमो क्या है आप लोगों का, फल। वैसे पोमोलॉजी का मतलब है कि फलों के अध्ययन को बोलेंगे, बट हमने नाम रखना है उसका ये पोमो, ठीक है, याद रख सकते हैं आप लोग और सजेस्ट कर सकते हैं चीज़ों को। फिलोक्विनिन, फिलोक्विनिन किसका नाम है, के का। तो फिलोक्विनोन, क्विनॉन, फिलोक्विनॉन, तो आपको के याद हो जाएगा। इसके बाद है आप लोगों का स्टीफन हॉकिंग्स, इसने जो बात की थी वो सुपर स्ट्रिंग थ्योरी पर की थी, सुपर स्ट्रिंग थ्योरी को। लिम्फोसाइट्स जो बनती हैं वो कहाँ, या लसिका जिसे कहा जाता है, ये दीर्घ अस्थि में बनती हैं। तो दीर्घ अस्थि इसी तरह से आप लोग याद रख सकते हैं लिम्फोसाइट। और जो एरिल, एरिल टाइप का लीची किस टाइप का फ्रूट होता है, इस तरह का क्वेश्चन ukpsc में पूछा गया था कि लीची किस तरह का फ्रूट है, तो वो एरिल टाइप का है, ठीक है। तो अब अगर पूरा जो बायो वाले समझ रहे होंगे शायद कि अगर हम पूरा जो किंगडम याद करने की कोशिश करेंगे चीज़ों की या क्लासिफिकेशन याद करने की कोशिश करेंगे तो वही बहुत सारे हो जाएंगे, 500 और 1009 हो, लाइन्स हो जाएंगी। तो लैक्रिमल, लैक्रिमल आंसू से रिलेटेड है आप लोगों का लैक्रिमल, ठीक है। और जो सीमेंट में काम करने वाले, जैसे हमने देखा था कि, आ, ब्लैक लंग्स रोग किसको होता है, तो जो कोयले की खदानों में काम करते हैं उन्हें ब्लैक लंग्स रोग हो जाता है। सीमेंट का काम करने वालों को क्या होगा, तो श्वेत फुसफुस रोग हो जाता है। बड़ा फनी है, आप लोग याद रख सकते हैं। जेरेफ्थेलिमिया, ये आप लोगों का क्या है, ड्राई आइज। ड्राई आइज के रोग को क्या कहते हैं ना, जो डिजीज़ है वो उसको हम कहते हैं जेरे, जेरेफ्थेलेमिया। तो जेरे, जहाँ जहाँ भी आपका जेरा से रिलेटेड होता है वो आपको ड्राइनेस से रिलेटेड चीज़ें होती हैं।
यूनेस्को ने किसको टू जो है नंदा देवी को क्या किया गया है, यूनेस्को ने अपनी लिस्ट में रखा है। बी फाइव, बी फाइव का नाम क्या है? तो ये आपका निक, निकोटिनेमाइड या नियासिन इसे कहा जाता है। किसको? बी फाइव को। तो इसको मैंने याद किस तरह से किया था, निकोटी कोटि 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 पांच बार लिख दिया था उसके पीछे, ठीक है। तो निकोटी कोटि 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 कोटि, तो आप लोगों को पांच बार याद हो जाएगा, निकोटिनोमाइड, ठीक है, आप लोग याद रख सकते हैं इस तरह से। जो बाइल जूस बनता है, जो पित्त होता है, पित्त कहाँ बनता है और जमा कहाँ होता है, ये आप लोगों को याद रखना है। तो ये बनता तो आप लोगों का यकृत में है, लीवर में है, और जो जमा होगा वो कहाँ पर होगा, वो पित्ताशय में होता है, ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। यहाँ बनता है यकृत में और पित्ताशय में क्या होता है, जमा होता है। नेक्स्ट आप लोगों का कि सूर्य के सबसे निकट उड़ने वाले अंतरिक्ष यान का नाम हेलियोस टू है। ये आप लोगों का करंट से था उस टाइम पे। एक्टिन मायोसिन, ये संकुचनशील प्रोटीन होते हैं। कौन कौन सी? एक्टिन और मायोसिन। कोबाल्ट, कोबाल्ट क्या करता है? कोबाल्ट आप लोगों का आरबीसी और बी ट्वेल्व के संश्लेषण में हेल्प करता है। क्लोरोफिल, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम होता है। आप लोगों को ये भी बता दूं कि इसी तरह के जो हैं आप लोगों को हिस्ट्री का या जो और सब्जेक्ट हैं, कुछ कुछ जितने Cards हमने बनाए हैं वो सभी मैं आप लोगों को प्रैक्टिस करवाऊंगा। ये आपके साइंस से रिलेटेड हैं, इन्हें आप लोग कर सकते हैं। काफ़ी सारे क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम किससे रिलेटेड है आप लोगों का? क्लोरोफिल से। जो केरोटीन होता है, केरोटीन गाय का दूध प्लस गाजर, जो हल्का पीला होता है गाय का दूध और गाजर, दोनों में क्या होता है आप लोगों का? कीरोटीन होता है, कैरोटीन, सॉरी कैरोटीन होता है। तो इसे अब एग्जैक्टली कैरोटीन ही याद रखना है आप लोगों को। अब मैंने आप लोगों को एक शॉर्टकट बताया था, ट्रिएला, ट्रिएला, ठीक है, ट्रिएला। तो ट्रिएला किससे रिलेटेड था आप लोगों ने लिख लिया होगा होपफुली। तो आप देख सकते हैं कि अग्नाशय से रिलेटेड था, ठीक है, पेनक्रियाज। तो पेनक्रियाज में अग्नाशय, तो अग्नाशय मीन्स पेनक्रियाज, तो पेनक्रियाज ट्रिएला, ट्रिप्सिन, एमाइलीज और लाइपेज, तीन उसमें होते हैं। जो आइसो हेल होता है, तो हेल से रिलेटेड हमेशा सूर्य से रिलेटेड होता है, सन से रिलेटेड होता है। आइसो हेल, हेल जो होता है समान सूर्यताप की लाइंस होती हैं। फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी है शैवाल से रिलेटेड। मैमोग्राफी, मैमोग्राफी जो है वो ब्रेस्ट कैंसर को चेक करने के लिए की जाती है।
वेटसन और जोहानसेन, ये है आप लोगों का जेनेटिक शब्द और जीन शब्द जो दिया था। तो जेनेटिक बेटसन ने दिया था और जोहानसन ने क्या किया था, आ, आपका जीन शब्द दिया था। तो ये आपके साइंस से रिलेटेड जितने थे वो मैंने आप लोगों को करवा दिए हैं। होपफुली कि आप लोगों को काफ़ी सारी मदद मिलेगी इससे। इस वीडियो को आप दो से तीन बार देखेंगे, काफ़ी सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। और अगर Cards बन सकते हैं तो Cards आप लोग भी बना सकते हैं, बहुत क्विकली आप इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।